हे गाईज वेलकम टू काजल व्लोगर दोस्तों आज कल फैशन में हैवी एरिंग्स बहुत हैं अगर आप इन हैवी एरिंग्स को पहनते हैं तो आपके कानों में दर्ध होता है और वो लटकने लग जाते हैं तो इन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए हम कुछ टिप्स ले किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिए और कमेंट करके हमें जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगती है एरिंग्स पहनने से हमारे जो कानों में दर्ध होता है उसके लिए हम आपको बतान होते हैं यह ट्रांस्परेंट और सॉफ्ट मैटिरियल के होते हैं जिनने इयर लोब पर पीछे की ओर से लगाया जा सकता है इस सपोर्ट की वज़े से कान के छेद को लटकने और बड़ा होने से भी रोका जाता है और साथ ही कानों में दर्ध भी नहीं होता तो आप इसका यूज़ करके हैवी एरिंग्स पहन सकते हैं और अपने लुच को चेंज कर सकते हैं चेन अगर आप हैवी एरिंग्स पहनने के शौक रखते हैं तो आप चेंवाले एरिंग'S भी चूण सकते हैं आप चाहें तो शौप पर अच्छे से मैचिंग चैन मिल जाती है और इससे आपको दर्द भी नहीं होता आपके एरिंग्स लटकते भी नहीं है और देखने में भी बहुत सुन्दर लगते हैं तो ये वाला टिप्स भी आप ट्राई कर सकते हैं क्रीम अगर आपके कान के जुमके पहनने से दर्द होता है यानि कि बड़ एरिंग्स पहनने से आपके कानों में दर्द होता है तो मार्केट में नमिंग क्रीम मिलती है ये आपको किसी भी कॉस्मेटिक वाले शौप पे मिल जाती है जिससे आप कान के छेद के आसपस लगा सक जिससे आपके कानों में दर्द भी कम होगा और आपके छेद भी बड़े नहीं होगे तो यह भी बहुत अच्छा टिप्स है इसको भी आप यूज करके बड़े एरिंग्स पहन सकते हैं Lightweight earrings DP का पादुकोन और अनुष्का शर्मा जैसे अगर आपको बड़े एरिंग्स पहनने का शौक है तो भी आप Heavy earrings ना लेकर हलके earrings जो lightweight earrings होते हैं उस भी बड़े-बड़े designs के earrings आते हैं मार्केट में तो आप वो भी ट्राइ कर सकते हैं Lightweight earrings जो कि दिखने में काफी trendy look के होते हैं और आपके कानों को भी कोई तकलीफ नहीं होती नहीं आपको दर्द होगा तो दोस्तों यह थे छोटे-छोटे दो-तीन टिप्स जो मैंने आपको बताए कि अगर आपके कानों के छेट बड़े हो जाते हैं heavy earrings पहनने से जिससे आप fashion के साथ नहीं चल पाते तो आप इन टिप्स को अपना कर fashion में एंटर कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताईए और साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो selection जरूर कर दीजिए